नमस्कार दोस्तों N I T tech info channel में आपका स्वागत है। आज मैं बताने वाला हूं कि आप अपना फेसबुक अकाउंट परमानेंटली कैसे डिलीट कर सकते हैं या डीएक्टिवेट कर सकते हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको सर्वप्रथम लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद ऐसा कुछ इंटरफेस खुल के आएगा और ये जो कोने में तीन लाइन है ना, इस पर आपको क्लिक करना होगा अपना अकाउंट डिलीट करने के लिए। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करना होगा। नीचे स्क्रॉल करने के बाद जो सेटिंग ऑप्शन है इस पर क्लिक करना होगा आपको। उसके बाद सेटिंग ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आएगा। आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है, अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल पे। यहाँ पे तीन ऑप्शन खुल के आएंगे। तो सेकंड ऑप्शन है जो डीएक्टिव डीएक्टिवेशन एंड डिलीटेशन, इस पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ से आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक डीएक्टिवेट अकाउंट, एक डिलीट अकाउंट। डीएक्टिवेट अकाउंट ये टेम्पररी है और ये जो डिलीट अकाउंट है ये परमानेंट है। तो आपको कुछ दिनों के लिए करना है तो डीएक्टिवेट कर सकते हैं, या हमेशा के लिए अगर डिलीट करना है तो डिलीट अकाउंट कर सकते हैं। अगर आप डिलीट करने के बाद तीस दिन के अंदर आप लॉगिन करते हैं तो आपका अकाउंट फिर एक्टिवेट हो जाएगा। अगर आप परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं तो तीस दिन के अंदर लॉगिन ना करें। तो अब हमें यहाँ पे प्रेस करके कंटिन्यू टू अकाउंट डिलीटेशन पे क्लिक करना है। यहाँ पे कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि आप अपना अकाउंट क्यों डिलीट कर रहे हैं, तो जो इसमें से आपको अच्छा लगे आप उस पर प्रेस करके आगे बढ़ सकते हैं। अब कंटिन्यू टू अकाउंट डिलीटेशन पे क्लिक करना है। ये कुछ कंसर्न दिए दिए हैं, आप पढ़ सकते हैं इसको। तो मैं अपना अकाउंट डिलीट अकाउंट पे क्लिक करूँगा। यहाँ पे अब आपको यहाँ पे आपको अब अपना पासवर्ड डालना है। पासवर्ड डालने के बाद आप कंटिन्यू करें। अब यहाँ से आप ये लिख रहा है you are you are your you are about to permanently delete your account. If you ready to delete it, click delete account. Once you have submitted to your account for deleting deletion, you will have thirty days reactivate your account. Means अगर ये थर्टी डेज़ का आपको टाइम देगा, अगर आपको दोबारा थर्टी डेज़ के अंदर लॉगिन करते हैं ना तो आपका अकाउंट अपने आप एक्टिवेट हो जाएगा। अगर नहीं लॉगिन करते हैं तो अपने आप अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। तो मैं इसको परमानेंटली डिलीट कर रहा हूँ।
ओके, सो ये मेरा अकाउंट डिलीट हो चुका है परमानेंटली। अब यहाँ से आप अगर दोबारा कोई अदर अकाउंट बनाना चाहते हैं तो बना के आप लॉगिन कर सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो को देखने के लिए।